हेलो एंड वेलकम. ये चैप्टर वन के पार्ट फोर्थ वाली वीडियो है। इससे पहले की वीडियोस देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन लिंक में चेक कर सकते हैं। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में उसकी दूसरी वीडियो का लिंक पड़ा हुआ होगा। वैसे हमारे चैनल पे जाके वीडियो की प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। हम लोगों को टाइप्स ऑफ रिएक्शन से पढ़ना था। Types of reaction, combination of synthesize reaction. Combination का मतलब आप समझ ही रहे हैं, जिसमें कंबाइन हो कोई चीज़ें। The reaction in which two or more substance combine to form a single new substance. ऐसे रिएक्शन जिसमें दो रिएक्टेंट को या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट को क्या करते हैं आप कंबाइन करते हैं एक नया सब्सटेंस बनाने के लिए। Type of combination reaction, combination of two element to form a compound. दो एलिमेंट को जिससे एक कंपाउंड बन सके, जैसे burning of hydrogen in air और ऑक्सीजन टू प्रोड्यूस वाटर। वो कह रहे हैं जी हाइड्रोजन को आप एयर में या ऑक्सीजन के साथ बर्न करेंगे तो वो एच टू ओ यानी वाटर दे देगा। Two H two plus O two ये देगा आपको टू एच टू ओ यानी वाटर। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी स्टेट में लिखी है गैस, गैस और ये दोनों गैस जुड़ के क्या बन रही है, लिक्विड बन रही है। Combination reaction involving an element and a compound. Combination reaction जिसके अंदर एक एलिमेंट या कंपाउंड भी होता है। Burning of carbon monoxide, mono मतलब सिंगल को बोलते हैं, in oxygen to form carbon dioxide. अब वो क्या बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा। नीचे दिया हुआ है टू सी ओ यानी दो कार्बन और ऑक्सीजन दोनों ही गैस होती है, ओ टू भी गैस होती है और इसका फाइनल प्रोडक्ट भी गैस ही बन रहा है two C O two. Combination reaction is involving in two compound. Combination reaction जो है वो दो कंपाउंड के साथ इन्वॉल्व होता है। जैसे N H three ammonia colourless है, उन्होंने बताया भी है कि उसका कलर कैसा है। एच सी एल हाइड्रो, ये हाइड्रोजन क्लोराइड लिख दिया इन्होंने गलती से, इसे हाइड्रोक्लोराइड बोलते हैं, कलरलेस है। इसका फॉर्मूला बनेगा, जो उसका प्रोडक्ट बनेगा वो बन रहा है N H four C L यानी अमोनियम क्लोराइड, और ये कलर होगा इसका व्हाइट। तो ये बता रहे हैं एन एच थ्री जो है एक गैस है, एच सी एल एक्वस होना चाहिए, इन्होंने गलती से यहाँ गैस लिख दिया है, और ये रिएक्शन बना रहा है एन एच फोर सी एल। एक बार हम देख लेते हैं, कुछ गलती तो नहीं कर दी इन्होंने। सी एल सिंगल है, ठीक है, एच के यहाँ तीन है, यहाँ एक चार है, एन नहीं, इक्वेशन तो बैलेंस है, सही है, ठीक है, बस यहाँ पे इन्होंने थोड़ी सी गलती कर दी है तो वो आप देख लीजिएगा। डिकम्पोजिशन रिएक्शन, डिकम्पोज मतलब डिकम्पोज हो जाना, खराब हो जाना, सड़ जाना, गल जाना। और अपोजिट टू कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ये कहता है कॉम्बिनेशन रिएक्शन का अपोजिट होता है, यानी कंबाइन होना और उसका अपोजिट यानी उससे बिछड़ जाना, अलग हो जाना। In a decomposition reaction a compound break down, compound break down यानी टूटते हैं into two or more simple substance, दो या दो से ज्यादा सिंपल सब्सटेंस में by the application of heat, गर्मी की मदद से, और इलेक्ट्रिसिटी यानी आप इलेक्ट्रिसिटी या हीट दो चीजें यानी टेम्परेचर बढ़ाएँगे या इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करेंगे तो वो सब्सटेंस दो या दो से ज़्यादा हिस्सों में टूट जाएगा। When a substance decompose due to heat, जब सब्सटेंस हीट की वजह से डिकम्पोज होता है तो उसे थर्मल, थर्मल यानी हीट, थर्मल डिकम्पोजिशन बोलते हैं। और if the substance decompose due to electricity, अगर वो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से डिकम्पोज होता है तो उसको इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन बोलते हैं। तो उसको इलेक्ट्रोलाइटिक यानी वो इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड वर्ड है, इसलिए इसको नाम इलेक्ट्रोलाइटिक दिया। Electrolysis, the decomposition of a substance by passing electric current through it is called electrolysis. ये आपके पेपर में कई बार पूछा जा चुका है, बच्चे नहीं पढ़ के जाते तो आप इसको लिख लीजिए, ध्यान दीजिए कि डिकम्पोजिशन ऑफ सब्सटेंस, किसी भी सब्सटेंस का डिकम्पोज होना जब क्या है आप इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं तो उसे इलेक्ट्रोलाइसिस बोला जाता है। फोटोलाइसिस, फोटो मीन्स लाइट होता है, जिसे आपने फोटोसिंथेसिस सुना होगा। Decomposition of compound with light, ऐसी डिकम्पोजिशन जो लाइट की मदद से हो उसे फोटोलाइसिस बोला जाता है। तो आपने तीन चीजें देखी, एक इलेक्ट्रोलाइसिस, एक फोटोलाइसिस, एक इलेक्ट्रोलाइटिक और एक थर्मल डिकम्पोजिशन। इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, लिख लीजिए ताकि आपको याद रहे। ये एक नंबर में ही पूछ सकते हैं या हो सकता है आपको रिएक्शन दे दें और पूछ रहे किस तरीके के रिएक्शन है। इसको कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, जैसे उन्होंने मर्क्यूरिक ऑक्साइड व्हेन हीटेड, जब मर्क्यूरिक ऑक्साइड को आप गर्म करेंगे अंडरगोज थर्मल डिकम्पोजिशन, वो थर्मल डिकम्पोजिशन, थर्मल यानी हीट, तो उसके अंदर क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ने से क्या होगा, to given mercury and oxygen, तो आपको मरकरी और ऑक्सीजन दोनों अलग करके देगा। मर्क्यूरिक ऑक्साइड को आपने थर्मल डिकम्पोजिशन यानी हीट टेम्परेचर उसका बढ़ाया है तो वो पहले सॉलिड थी, बट टू एच जी वो क्या बन गया, एच जी यानी मरकरी, वो लिक्विड बन गया, एंड ओ टू यानी ऑक्सीजन वो गैस बन गया। Similarly blue crystal of copper nitrate, इसकी इक्वेशन नीचे दी हुई होगी जरूर। कॉपर नाइट्रेट को NO3, ठीक है ना, जिसका कलर क्या है ब्लू है, उसको भी आपने थर्मल डिकम्पोजिशन करा तो कॉपर ऑक्साइड अलग हो गया, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड अलग हो गया और ऑक्सीजन उसमें से अलग हो गया। या आप कलर्स भी याद कर सकते हैं, कभी कभार एग्जाम में पूछ लेता है कि कॉपर ऑक्साइड का कलर क्या होता है, कॉपर नाइट्रेट का कलर क्या होता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का कलर क्या होता है। ऑक्सीजन के इन्होंने नीचे लिखा नहीं है, ये कलरलेस होगा। When water is taken in electrolytic cell, जब आप पानी को इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में भेजते हैं या उसके साथ रिएक्शन करते हैं, इज एसिडिफाइड, तो वो एसिड की तरह रिएक्शन करता है with a small quantity of sulphuric acid, क्योंकि उसमें बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी होती है सल्फ्यूरिक एसिड की, and a direct current pass through it undergoes the electrolytic decomposition, और वो इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन बनाता है। तो ये आप ध्यान रखिए, ये आपके एग्जाम्पल्स हैं एक तरीके के। टू प्लस एच टू ओ, अब इसको जैसे आप इलेक्ट्रोलाइटिक रिएक्शन करेंगे तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों अलग हो जाएँगे।
अब देखिए ऑक्सीजन भी कलरलेस है, हाइड्रोजन भी कलरलेस है और वाटर भी कलरलेस होता है। पानी का कलर नीला नहीं होता है, पानी सिर्फ हमें नीला दिखता है। वो सब चीज़ें हम आगे पढ़ेंगे लाइट वाले चैप्टर में, ठीक है, तो आप पढ़ते रहिए। फोर्थ है an if an electric current is pass through molten lead, molten यानी पिघला हुआ माल, वो सुना है ना आपने लावा, लावे की फॉर्म में अगर कोई है bromide, it decompose to give lead and bromine. तो क्या करेगा, लेड यानी पीबी को और ब्रोमाइन को अलग कर देगा। इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन की वजह से क्या होगा, वो उन दोनों चीजों को अलग कर देगा। Activity series, the activity series of a metal is a list of metal. Activity series metal की वो लिस्ट होती है in order to following the decreasing chemical activity. उन्होंने बताया कि जी डिक्रीजिंग केमिकल एक्टिविटी यानी सबसे ऊपर जो होगा वो हाई होगा, फिर उससे लो, फिर उससे लो, फिर उससे लो। तो करते हुए उन्होंने एक एक्टिविटी सीरीज बनाई है, आप उसको देख सकते हैं, आपकी एनसीईआरटी की बुक में वो दी हुई है। अ सब्स्टिट्यूशन और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। सब्स्टिट्यूशन आप जानते ही हैं, मैथ्स अगर आपने पढ़ी है तो उसमें सब्स्टिट्यूशन मेथड होता है, यानी आप किसी एक चीज की जगह दूसरी चीज को रखते हैं, सब्स्टिट्यूट करते हैं। डिस्प्लेसमेंट यानी किसी चीज को हटा देना। Is a chemical change in which atom of one element replace the atom of another element. जैसा कि इसी का नाम है कि एक एलिमेंट के एटम क्या करेंगे, रिप्लेस कर देंगे दूसरे एलिमेंट के एटम को। From the molecule of a compound element which are higher in the activity, जो एलिमेंट एक्टिविटी सीरीज में हाई नंबर पे होते हैं, ज्यादा पावरफुल होते हैं, वो क्या कर देते हैं, वो डिस्प्लेस कर देते हैं। More electropositive element displace less electropositive element. अब आप इसको कैसे मानते हैं कि ये ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, तो आप इसको एक्टिविटीज सीरीज के थ्रू जा सकते हैं, उसको देख सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं, उसमें आपको ये चीज़ें पता चल जाए। ठीक है, हम आगे पढ़ते हैं। यानी F E iron C U S O four copper sulphate aqueous solution है, तो जैसे ही ये रिएक्शन करता है F E S O four iron sulphate और कॉपर इसमें से क्या हो जाता है, अलग हो जाता है। और magnesium M G H two S O four sulphuric acid और M G S O four magnesium sulphate, तो जैसे ही ये रिएक्शन कर रहे हैं एम जी और H two S O four, तो इसमें वाटर अलग हो गया और M G S O four जो है वो एक सब्सटेंस बन गया। टू के आई यानी potassium react with C L two, तो ये बन रहा है टू सी एल और आई यानी आयोडीन जो है उसमें से क्या हो गया, अलग हो गया। तो ये चीजें हैं, आप पढ़ते रहिए, देखते रहिए। The iodine is so liberated dissolve in the chloroform given it in a purple colour. Iodine जो है पर्पल कलर में दिखाई देगा अगर आप क्या करोगे, आप उसको क्लोरोफॉर्म में डिसॉल्व करोगे तो। ऐसा करना मत मेरे दोस्तों, ये बहुत नुकसानदायक होता है। और इसके आगे वाली भी वीडियोस आने वाली हैं, आप इसे देखते रहिए और अपनी तैयारी करते रहिए और नोट्स बनाते रहिए। Thank you.